नमस्कार क्रिशान भाईयों एक बार पिर स्वागत है आपके अपने चनल टेक्निकल दिव में अचानक पटा के से चल गया हाथ तो क्या करा है प्रात्म को पचारी इसके बीटी वाज की वीडियो में यही जान करी हम देंगे पटाकों से जल जाने पर प्रभावीत स्थान पत्रण तोल्सी की पत्तियों को भीज़ कर इसके रषच का पेश तचा पल लगा है तुल्सी की पत्तों को रष तचा को सीटुता देने के साथी जलन को भी कम करने में कर गर होता है दीपवली का तवार अपने हाँ साथ धेरो कुशिया उमंग और सम्रित्ती लेकर आता है दियों की रोशनी से हर दिशा जगमगा उपती है लेकिन प्यार कुशी और मिठास और अपने पर इस तवार में कई वार आतिस वाजी और कुछ लोगों को पटा के जलाने में हुई ल जलने पर प्रभावती स्थानों पर बहुत जलन होती है इसलिए नतर अंजाज ना करें और इसका तो आप घर पर क्या प्रात्मिक उपचार ले सकते हैं इसकी बारे में हम आपको बताते हैं सबस्पहले आप क्या करें पटा को या किसी जलन जिन पदा से जलने पर धंड़ लगों कर रख सकते हैं और इसके बाद सीख रही जिकेस सब्सक्राइब दूसरा यह तुलसी का रश पटाके से जल जाने पर वह वह तेस्तान अपर तुलसी की पत्तियों को पीशकर इसकी रश पिष्ट को तचा पर लगाएं तुलसी के पत्तों का रश तचा को सीदोंता करने में कारगर होता है इसके अलाब आप डाक्टर की दावाईयों के सांसद अगर तुलसी के रश को तचा पर लगाते हैं तो जलन को निशान मी नहीं रहेगा तीसरा यह पटाकों से जलने पर जलन के सांसा जुबन भी बहुत होती है इसलिए जले हुए हिस्से को नारिय पर लगाने के बाद से संपर्थ करें पाजबा आप को बता देते हैं आलू गाज़ा गाजर का रश जले हुए हुए अंको जलन को कम करने में आलू और गाजर का रश भी फाइदबन होता है इसलिए पटाकों में जल जाने पर तुरं तुछा आलू अद्बा कच्ची में कुप चाल ले सकते हैं वीटी बच्चे लगाओ किशान भाई हो तो वीडियो को लाइक करें और किशान में तो अबसाद सेर करें